हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार द्वारत से आपके अपने चैनल विवेगरण आप दिल से अगर आप चैनले में नहीं तुछ आपको सब्सक्राइब कर लो साथ में बैल को दवाना ना भूला ताके आपको सब्सक्राइब के सभी नोटिफिकेशन रिस बार आपको मैंने चिला चिला के बोला हजार बार बोला कि इस debt-free penny stock को buy कर लो जो तीन उपे के तो ट्रेट कर रहा है definitely future में एक multi-way stock ये बनेगा उसके कुछ region भी आपके साथ share किये थे अगर आपने video पूरा अंतक देखे होते पुराने video तो definitely आपने नाम अपने gas कर लिया होगा अगर अभी तक gas नहीं किया है तो definitely video आपक देखो कुछ न कुछ सीखने को मिलेगा भाई ठीक है अगर अभी learning करोगे definitely बाद में earning भी होगी right तो मैं जिस debt-free pharma stock की बात कर रहा हूँ थोड़ा उसके बारे increase हुई है ठीक ठीक है और साथ में एक debt-free pharma stock है और company ने last quarter में अच्छे खाजे profit दी है और yearly basis में company आपकी एक अच्छी profitable company है तो definitely दोस्तों ये एक ऐसा debt-free pharma stock है जो किसी को नहीं पता है और ना कोई इस pharma stock के बारे बात करता क्योंकि ये NSC में listed नहीं है ये BSC में listed है इसलिए इसकी कोई बात नहीं करता है ठीक है अभी तो आप अगर आप अभी तग आपने नाम गैश नहीं किया है तो definitely आपने हमारा वो वाली clip नहीं देखी होगी जिसमें आपको मैंने ये stock recommend और suggest किया था just a guide purpose कि आप stock को अपने watch list में डाल सकते हो तो दिखाता हूँ वो छोटे सी clip और दिखाऊँगा अब stock में आपको क्या करना है और आगे future में इसके हमारे क्या target निकल के आते हैं ठीक है तो वीडियो अं तक देखना और like कर दो आप लोग बिल्कुल भी like करोगे तो definitely मुझे appreciate करता है motivate करता कि आपके लिए ऐसे वीडियो पैनी stocks धूंड के निकालू हजारो पैनी stocks है उसमें से निकालता हूँ जो एक अच्छे golden return आपको देखे जा सकते है तो भाई उसके लिए like और appreciate करो ना यार और साथ में Facebook को share करो अगर Facebook को share करते हो तो भाई definitely आप हगदार हो जाते हो हमसे request करने के कि Sunday वाली class का link देजिए यहां दोस्तों आपको पता होगा हर Sunday हम एक class conduct करते है free of cost जिसमें जो भी strong market मुझे घ्यान आता है वह आपके साथ share करता हूँ free of cost और बहुत सारे वेक्ति इसमें रूची ले रहे हैं और मैं चाहता हूँ आप भी रूची लो भाई जब वह 100 वेक्ति ले रहे रहे रूची तो आप क्यों नहीं लेते हैं आप भी रूची लो और आओ और डिमांड करो मेंट से हर संडे क्लास होती है आजाओ most welcome है free of cost होता है तो definitely आओ भाई share करो Facebook तभी आना और आने का तरीका गया है विया स्टॉक करके हमारा इंस्ट्राग्राम चैनल है वह आपन हमें मैसेज कर देना हाई share करने के बाद ठीक है लिंक आपको निचे मिल जाएंगे दोस्तो आप देख सकते हो अभी छोटी सी क्लिप चलाओं आप देखना इसका मेरा टाइटल भी यही था कि यह और जिट फ क्या चल ला था तीन उप़े को आपको देखने को मिल सकता है यह तीन उपश दिखा होगा तीन उप़े दस पैसे क्या सपास ठीकिए अब दिखाता हूं आपको क्रण प्राइस क्या चल Sumter का प्रॉफिट बुक नहीं करेगा वैसे मैंने इसमें long term की investment के purpose से पैसा लगाया है तो मैंने तो profit book नहीं किया है मैं profit book करूँगा long term से ठीक है अब दिखाता हूं आपको उसका latest charge view ताकि आपको थोड़ा ease हो जाए समझेने में कि आपको कब stock में द्वारा entry करनी है गलट entry मत करो अच्छी entry करो बलकी ठीक है तो अच्छी entry के लिए आपको wait करना होता है अब आपको wait करना है opportunity का ठीक है आपको chase नहीं करना है wait करना opportunity का एक price आने तो उसके आसपास support लेगा definitely stock वहां से भी rocket होके काफी बड़े target हमें दिखा सकता है उसका clear एक reason यह है दोस्तो company is a profitable इसलिए बड़े target दिखा सकता है और कुछ नहीं है और साथ में जो company का chart है वो काफी A1 है जिस वज़े मुझे लगता है personally यह stock अराम से आपको 14-15 रुपे के target feature में दिखा सकता है once अगर 14-15 रुपे के उपर close कर देता है तो definitely हमें बड़े target भी दिखा सकता है तो मैं आपको लेके च दिखा देता हूं यह stock उपर गया उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर इसने breakout दिया फिस stock दोबारा उपर गया और दोस्तों देख सकते हो इस stock ने दोबारा से यह ब्रेक आउट दिया यहाँ पर और दोबारा यह stock उपर गया ठीक है तो आप बोल सकते हो यह जो stock के sink on formation एक higher highs का pattern बना रहा है last video में आपको यह बोला था कि stock higher highs का pattern बना रहा है बिल्कूल दोस्तो जो stock के highs है वो हमेज़ा break हो जाती है और साथ में जो lows जिसके low है वो कभी break नहीं होते है तो दोस्तो आप देख सकते हो यहाँ पर इसका low break नहीं हुआ इसका low break नहीं हुआ इसका low break नहीं हुआ ठीक है तो आप दोस्तो एक प्रकार से बोच सकते है higher highs का pattern मना रहा है और साथ में आप अपना stop loss ट्रेल भी कर सकते हो तो चाहो तो आप stop loss अपना यह लगा के यह लगा के आप stock में बैठ सकते हो long term के लिए ठीक है तो आपको समझ आ गया कि stock में आपको उसमें क्यों दिया था एक higher highs का pattern मना रहा था जब भी आपको अगर यह pattern किसी भी pen stock में मिले या किसी भी large cap, small cap, mid cap stock में मिले तो definitely आप stock को buy करके चल सकते हो एक eternal night draw करो ठीक है जैसे मैंने कर रखी है भी और उसके last swing का stop loss लगाओ और double और triple का profit के लिए वेट कर सकते हो और आपके सामने है इस stock का मात है हमारा जो stop loss है मात 30 और 40 पैसे का stop loss था चाओ तो क्लिप पुरानी चला के देख सकते हो 100 बार बोला 3 रूपे 10 पैसे का buy कर लो मात 30 पैसे 40 पैसे का stop loss है और target हमारे आपको बता है अगर rix reward अब लगाते हो तो भाईया 1 तो 10 का भी rix reward हमें निकल के आया है अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ठीक है तो आपके सामने मैंने आपको बतला दिया कि क्या हुआ था अब आप stock में क्या हुआ देखो उस ममझो दोस्तो देखिए यह stock दुबारा से यहाँ पर बहुत दिनों तक गुमने वाला है यहाँ पर stock का जो support निकल के आता है मैं आपको support दिखा जाता हूँ तो अब देख सकते हो अगर यह stock का अगर आप average निकाल तो यह support एरिया है तो इसने इन दोनों का part का आप क्या करोगे 50% निकालोगे तो यह आप माल सकते हो कि 50% के आपसने support लेके उपर गया है तो आप दोस्तो तुबारा से क्या करोगे जिनको Fibonacci retracement लगाना आता है जिनको नहीं Fibonacci retracement लगाना नहीं आता है तो हम क्या करेगे इस संडे को एक class लेने वाला हूं मैं सच Fibonacci retracement इंडिकेटर को कैसे अपलाए किये जाता है चार्ट्स में और कैसे उससे levels फ्लौट किये जाते हैं ठीक है कैसे levels फ्लौट किये जाते हैं कैसे levels निकाले जाते है उससे जिनको नहीं आता है definitely इस संडे को या next संडे को उसके उपर हम class रख लेंगे Fibonacci retracement के उपर ठीक है यह जो Fibonacci retracement topic है इसके पर मैंने कभी बात नहीं करी है तो कि भाई यह जो topic है बहुत deep topic है और सबसे best indicator है जिसको मैं personally use करता हूं यह serious चीज आपक 50% निकालना तो अगर आ 50% निकालते हैं इन दोनों के बीच का तो तीन रुपे का low है पांच रुपसी वैसे का high है तो इसका जो 50% निकलता है मेरे साब से निकलता है आपका 4 रुपे 10 पैसे के आसपाद तो stock अगर आपको 4 रुपे के लेवल में दिखता है future में यह आपका sink on foundation तो definitely एक अच्छा bet हो सकता है 4 रुपे के लेवल में और आप stoppers लगा सकते हैं यह वाला मैं यह उनकी बात कर रहा हूँ जो दुवारे से एंट्री करना चाते है ठीक है मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ जिन्होंने already hold कर रखा है जिन्होंने hold कर रखा है वो तो hold करो ल और यह last stoppers लगा ले ना last swing ठीक है तो आशा करता हूँ आपने वीडियो पूरा देखा होगा अब दिखाता हूँ company के profit जिस वज़िसे मैं आपको लगतार कहा रहा हूँ कि company काफी सांदार है देखो थोड़े एक बर तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ आगए शार् और debt free company है और company आपको लगता है repeated profit देरी जैसे मैं आपको बतलाया ठीक है बहुत बार मैं इनके उपर discussion कर चुका हूँ बार मैं जल्दी इसको उपर cover कर लेते ताकि लोगों का time pass जल्ली मतला I mean दोग बोर ना हो दोस्तों मैं आपको सीधा yearly profit दिखाता हूँ आप देख सकते company के profit दोस्तों आप देखतों company लगाता है आपको profitable company है और current TTM में 26 क्रोड का profit हो चुका है और last FI 20 में 14 क्रोड का profit था और FI 19 में 11 क्रोड का profit company ने दिया था books में तो दोस्तों आप खुद देखो ये एक ऐसा debt free penny stock था pharma का जो undervalued था अपने price से ठीक है आप definitely दोस्तों जो इ quarter के company के profit आएंगे उसके basis में decide करेंगे कि stock को hold करना भी है या नहीं करना है बात को समझो ठीक है हमेशा ध्यान पूरवक काम किया गरो दोस्तों आप देख से तो company का reserve काफी बढ़िया है और 7 टोड़का मत डेट था ठीक है इसी वाज़े से आपको stock ये दिया था आप दोस् के मालिकों ने अपनी holding बढ़ा दी 41.18% almost आदा परसेंट के आसपा half परसेंट के आसपा अपनी holding increase करी है इस stock में और उससे ये holding उन्होंने buy करी हमारे public से तो बात को समझो जब promoter ही अपने stock buy कर रहे तो आप लोग क्यों पिछे हो definitely दोस्तों यह last swing आपको देखने को मिला है यह stock जब नीचे गिरेगा इसमें मेरा मानना है यह promoter दुवारा से stock में entry करेंगे अपनी holding दुवारा से बढ़ाएंगे तो भाईया जब वो मालिक बढ़ा रहे है अपनी holding तो हमें भी stock को hold करना चाहिए तो दोस्तों यह कुछ region थे जिस बज़िस मुझे लगता है यह future का multi और चिट फार्मा से बड़ा stock बन जा है ठीक है कोई नहीं जानता क्योंकि दोस्तों और चिट फार्मा भी आपके देट साल पहले चार रुपे के आसपर trade कर रहा था बात को समझो इसलिए मैं कहा रहा हूं ठीक है हमें अगर तो उतनी return नहीं मिलती है हमें अगर 15 रुपे क आसपर चे ले जाता stock तो भाई हमारा पैसा तीन से चार बुना हो गया ठीक है 15 रुपे जाने के बार हम decide करेंगे कि हमें क्या करना है पहले एक बार 15 रुपे तो आने तो 15 रुपे आने में एक stock को कम सेंगा हम दो एक साल लग सकता है इसलिए कह रहा हूं सोच समझ के investment किया जो भी आपके question है definitely उसको उत्तर मिलेगा और Instagram में message करो वीडियो को share करने के बाद skin shot tag करने के बाद और skin shot का message देने के बाद ठीक है तब आपको Sunday की class का link दे दूँगा जिसका topic है हमारा Fibonacci retracement के उपर ठीक है चलो bye bye good night